फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं yes bank की और साथ में हम बात करेंगे आज dhfl की, क्योंकि dhfl में yes bank के पैसे डूबे हुए हैं और dhfl को लेकर एक नई अपडेट आई है जिसको आपके साथ में हम डिस्कस करेंगे। और dhfl में जो लोग फंसे हुए हैं, क्योंकि लगातार अपर सर्किट लग गया था और उसके दौरान लोगों ने इसमें बहुत ज़्यादा मुनाफा कमाने के लिए चक्कर में उसमें बैठे रह गए थे, लेकिन अब उसमें लोअर सर्किट का दौर शुरू हो गया है। तो आगे उनका क्या भविष्य बनने वाला है वो भी जानकारी हम इस वीडियो के द्वारा व्यूअर्स को बता देंगे जिन्होंने dhfl में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। लेकिन फ्रेंड्स, yes bank को लेकर अब क्या आगे रणनीति अपनानी चाहिए, लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और मेरे चैनल Online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आज yes bank के ट्रेडिंग की बात कर लेते हैं। yes bank का स्टॉक आज 18.70 पर ओपन हुआ, फिर इसने हाई बनाई है 19.20 की और ये लो में चला गया था 18.40 पर, और एंड में इसने जो क्लोजिंग दी है वो है 18.90 पर, करीब 3.2% अप पर क्लोजिंग दी है। सबसे अच्छी बात यह रही कि इसमें अपर सर्किट नहीं लगा। फ्रेंड्स, सर्किट लगना अच्छी बात नहीं है। सर्किट लगने की वजह से स्टॉक में मजबूती कम हो जाती है, उसमें जब अपर या लोअर सर्किट लगता है। और फिलहाल जो इसकी 3.28% की जो तेज़ी है वो अच्छी बात है और नॉर्मल ट्रेडिंग हो रही है, लेकिन वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हो रहा है। अगर वॉल्यूम की बात करेंगे तो बीएसई में करीब two crore forty four lakh thirty seven thousand six hundred fifty five शेयरों की वॉल्यूम हुई है और सामने one crore twenty two lakh seventy thousand one hundred forty seven शेयरों की डिलीवरी उठाई गई है। और डिलीवरी का परसेंटेज है फ्रेंड्स 50.21%, यानी जितना टोटल वॉल्यूम है उसका आधा डिलीवरी बेस काम हुआ है। ये बहुत अच्छी बात है, 50% डिलीवरी बेस माल उठा है, यानी आगे तेजी की संभावना दिख रही है। एनएसई की बात कर लेते हैं, twenty two crore seventy eight lakh seventy four thousand three hundred ninety eight शेयरों की वॉल्यूम हुई है और सामने eight crore ninety two lakh sixty six thousand one hundred forty nine शेयरों की डिलीवरी उठाई गई है और डिलीवरी का परसेंटेज 39.17%, यानी एनएसई में भी बहुत अच्छा कामकाज हुआ है। वॉल्यूम बेस काम अच्छा है और वॉल्यूम के मामले में आज मार्केट में ये नंबर वन था। इससे यह साबित होता है कि इसकी खरीदारी लौट आई है और इसमें तेज़ी की संभावना बन रही है। इसका मतलब यह नहीं फ्रेंड कि इसमें बहुत ज़्यादा तेज़ी बनने वाली है, मैंने आपको पहले ही बता दिया फ्रेंड्स। फिलहाल इसकी जो लेंथ है वो 17 से 21 के आसपास है, इसी, इसी रेंज के अंदर वो फिलहाल ट्रेड करेगा। ज़्यादा से ज़्यादा तेज़ी बनेगी तो 21 से 22 तक जा सकता है, बहुत ज़्यादा जाने की संभावना है नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें रेट की बढ़ोतरी हो चुकी है। 12.20 से इसकी बढ़त हुई थी, तो ये अगर 21-22 के आसपास जाता है तो लगभग 10 रुपये की बढ़ोतरी होती है, तो इससे ज़्यादा की बढ़ोतरी की संभावना फिलहाल दिखती नहीं है, क्योंकि ऐसा कोई बड़ा रीज़न बन नहीं रहा है। हाँ, जैसे ही क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आएगा और रिजल्ट बेटर हुआ तो इसमें तेज़ी हंड्रेड परसेंट बढ़ेगी और इसकी जो प्राइस है वो थर्टी के पार चली जाएगी। परंतु फिलहाल हमें इसमें वेट करना चाहिए। लेकिन फ्रेंड्स, इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत ही शानदार स्टॉक है और जो पहले इसके अंदर जो इसके माइनस पॉइंट थे वो सारे खत्म हो चुके हैं। यह एक बहुत ही शानदार स्टॉक है अब इन्वेस्टमेंट के लिए और बाजार का ये हीरो है। सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स, ऐसे ही सर्च में नंबर वन नहीं आता है yes bank. yes bank के बारे में लोग बात करते हैं, yes bank का कामकाज, yes bank का मैनेजमेंट बहुत ही शानदार है। वो लगातार नए नए डिसीजन ले रहा है। आपको पता ही है बहुत सारे बिजनेस के अंदर वो एंट्री कर रहे हैं, सारे के सारे ऐसे बिजनेस उनके बैंकिंग कारोबार को सबसे हटके दिखाए, वैसे वो बहुत सारे टाई अप लगातार कर रहे हैं। उन्होंने ई वायर कंपनी के साथ में अपना टाई अप कर लिया है और उनके साथ मिलके रुपे कार्ड नया लॉन्च करेंगे, जिसके द्वारा बहुत सारी बैंकिंग फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करेंगे, जिससे yes bank का कस्टमर बेस बढ़ेगा, क्योंकि ई वायर के जो कस्टमर है वो भी yes bank को मिलेंगे। तो इस तरह से कारोबार लगातार yes bank बढ़ाने की कोशिश कर रही है। उनका जो सबसे बड़ा उद्देश्य यह है कि उनका जो लोन बुक है उसको बढ़ाया जाए। लोन बुक बढ़ाएंगे तभी कारोबार बढ़ेगा, क्योंकि जो लोन जब देगी बैंक उसके द्वारा जो उनको इंटरेस्ट प्राप्त होगा उसी से एक सारा का सारा कारोबार बैंक का बढ़ता है। साथ में yes bank चाहती है कि उनका कस्टमर बेस बहुत ज़्यादा बढ़े, तो इसीलिए उन्होंने जो अपना एक लक्ष्य रखा है कि आने वाले दो तीन साल के अंदर उनका जो क्रेडिट कार्ड होल्डर है उनकी संख्या भी वो दोगुनी करना चाहते हैं। तो इस तरह से लगातार वो कोशिश किए जा रहे हैं अपने बिजनेस को बढ़ाने की, और इसका जो पॉजिटिव सिग्नल है वो स्टॉक के ऊपर भी दिख रहा है और स्टॉक बहुत ही ज़्यादा मजबूत है, अच्छी खासी इसमें kamai की संभावना बन रही है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं तो फिलहाल आपको yes bank के स्टॉक में छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। आपको सिर्फ अभी इंतज़ार करना है, लंबे समय के लिए आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। अब हम चलेंगे dhfl की तरफ। फ्रेंड्स, आज dhfl में लोअर सर्किट लग गया है और प्राइस dhfl की जो प्राइस है फ्रेंड्स वो हाईएस्ट प्राइस 42 तक गई थी, जबकि इसकी शुरुआत आ, बहुत ही नीचे से हुई थी। एक महीने के अंदर ही फ्रेंड्स आप देख लो तो 18 से लेके 42 तक का सफ़र किया है dhfl के स्टॉक ने। बहुत ही ज़बरदस्त इसमें प्रॉफिट दिखा, बहुत ज़्यादा इसकी प्राइस में बढ़ोतरी हुई। लेकिन जैसे ही वो एक न्यूज बंद निकल के आई 1058 करोड़ के फ्रॉड की, उसमें गिरावट शुरू हो गई और उस गिरावट की वजह से लोअर सर्किट लगते लगते स्टॉक फिर से 35.85 पर आज आ गया। यानी लोगों ने प्राइस बढ़ती हुई देखी लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ, फिर से प्राइस गिरने लगी है। तो फिलहाल ऐसे स्टॉक को अवॉइड करना चाहिए, अभी तक उसका कोई भविष्य नहीं है। dhfl का कोई भी सामने क्लियर पिक्चर नहीं दिख रही है। जो न्यूज़ निकल कर आई है फ्रेंड वो ये है कि जैसे आपको पता ही है अदानी ने अपनी बोली बढ़ा दी थी। अदानी के द्वारा बोली बढ़ाने के बाद में पीरामल ग्रुप और ओक ट्री ने भी अपनी बोलियां बढ़ा दी है। बिजनेस को खरीदने के लिए तीनों कंपनियां पूरी अपनी कोशिश कर रही है, ताकत लगा रही है, परंतु उनकी जो बोलियां है बहुत नीचे है। dhfl का टोटल जो कर्ज है फ्रेंड्स वो है 87,031 करोड़ का, बहुत ज़्यादा। लेकिन जो बोलियां लगाई जा रही है वो 36,000 करोड़ के आसपास की है। तो एक वाधवान ग्रुप की तरफ से ऑफर दिया गया है एनसीएलटी को कि आप ये बोली को रोक दे और ये नीलामी को रोक दे, हम खुद ये कर्जा चुका देंगे, परंतु हमको छः से सात आठ साल के हमको मोहलत दे, हम जो 87,000 करोड़ का जो कर्जा है वो पूरा चुकाएंगे। आप इस तरह अगर हमारे ये कंपनी को आप कौड़ियों के भाव में बेच देंगे तो बहुत सारा लॉस होगा, बैंकों को भी लॉस होगा, हमको भी हो जाएगा, हमारी कंपनी पूरी मुफ्त के भाव में बिक जाएगी, क्योंकि हमारी कंपनी की जो वैल्यूएशन है बहुत ज़्यादा है और ये लोग जो बोलियां लगा रहे बहुत कम है। तो इस तरह से वाधवान बंधु ने कहा है कि आप हमको मौका दो, हम सात से आठ साल में पूरा पूरा पैसा चुका देंगे जो बैंकों का बकाया है 87,031 करोड़ का। परंतु फिलहाल एनसीएलटी ने इसके ऊपर कोई अपना रिएक्ट दिया नहीं है। तो इस तरह से कोशिश ये जारी है कि किसी भी तरह से ये सेटलमेंट हो जाए, परंतु अभी तक इसमें कोई निचोड़ नहीं निकल के आ रहा है। फ्रेंड्स, ये बोली में जो सबसे आगे जो प्लस पॉइंट पे खड़ा वो पीरामल ग्रुप है, क्योंकि उसने बोली बढ़ा दी है, साथ में वो ये बिजनेस को खरीद सकते हैं। लेकिन ओक ट्री के लिए मुसीबत है। ओक ट्री फ्रेंड्स, सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है ओक ट्री के लिए वो ये है कि वो एक फॉरेन इन्वेस्टमेंट कंपनी है और इंडिया में इंश्योरेंस का बिजनेस खरीदने के लिए इंडियन होना ज़रूरी है, यानी जो उसका जो मेन प्रमोटर है वो इंडियन होना चाहिए, इंडिया में रहने वाला होना चाहिए। तो ओक ट्री के लिए एक माइनस पॉइंट है, लेकिन पीरामल ग्रुप इंडियन है, उसके लिए प्लस पॉइंट है, वो ये कंपनी को खरीद सकता है। तो फिलहाल इस मामले में पीरामल ग्रुप सबसे आगे दिख रहा है। अदानी भी अपनी तरफ से कोशिश किए जा रहे हैं, वो भी बोलियां बढ़ा रहे हैं, उनकी बोली के बाद में इन्होंने भी बोलियां बढ़ाई है, परंतु फिलहाल जो ये बोलियां है बहुत कम है, क्योंकि 87,000 के कर्ज के सामने अगर 37, 36,000 करोड़ में अगर सेटलमेंट होगा तो बहुत सारा पैसा बैंकों को राइट ऑफ करना पड़ेगा और उनको बहुत बड़ा बर्डन होने वाला है। बोलियां इनको और बढ़ानी होगी तभी ये डील हो पाएगी, क्योंकि फ्रेंड्स yes bank के भी पैसे डूबे हुए हैं dhfl में, तो yes bank के लिए भी हम कामना करते जल्द से जल्द इसका निवारण हो जाए। जो dhfl में जिसने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है उनके लिए मेरी राय है कि फ़िलहाल अगर आपको अच्छा प्रॉफिट मिलता है तो आप एक बार उसमें प्रॉफिट बुक करके बाहर निकल जाए। अभी फ़िलहाल उसका कोई भविष्य दिख नहीं रहा है, ज़्यादा बड़े लॉस की संभावना हो सकती है। जैसे आपने देखा थोड़ी सी एक न्यूज़ आई, निगेटिव न्यूज़ थोड़ी सी निकल के आई, तो उसकी वजह से उसमें लोअर सर्किट लगना शुरू हो गया है। अदानी ग्रुप टेक ओवर करेगा ऐसी एक न्यूज़ के बेस के ऊपर बहुत ज़्यादा प्राइस उसकी बढ़ गई थी। तो ऐसे न्यूज़ रूमर के ऊपर आपको इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए, बड़े लॉस में आप पड़ सकते हो, क्योंकि अगर ये लोअर सर्किट लगेंगे लगातार तो फिर आप पूरे लॉस में आ जाओगे। इसके लिए अभी वेट करो, आपको dhfl में इन्वेस्टमेंट करना है तो आप कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा वेट करो, कम से कम सामने की दिशा तो क्लियर दिखे, उसके बाद में आप इन्वेस्टमेंट जरूर कर सकते हैं। तो मेरी राय है आपसे कि फ़िलहाल आप अवॉइड करें dhfl के स्टॉक को। आपने अगर इन्वेस्टमेंट किया हुआ है और आपको प्रॉफिट मिल रहा है तो आप उसमें से प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइज ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.